The Live TV, सच सबसे आगे।
बार बार यही कह रहे हैं, बार बार यही आर्ग्यूमेंट दे रहे हैं कि भाई इंटरनेशनल क्रूड ऑयल का प्राइस लगातार बढ़ते जा रहा है, इसीलिए हिंदुस्तान में प्राइसेस बढ़ रहे हैं। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, अब मतलब कि सारे पढ़े लिखे नौजवान लड़के हैं, सोशल मीडिया में लड़के लड़कियाँ सोशल, सोशल मीडिया में पढ़ते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, टीवी में डिबेट्स देखते हैं। सरकार 2014 में हम लोगों ने सरकार छोड़ी थी, जब crude oil price, crude oil price का रेट था एक सौ सात, एक सौ सात डॉलर पर बैरल, 107 107 डॉलर्स पर बैरल। उस टाइम पे पेट्रोल का दाम था 71 रुपीस 41 पैसा और डीजल का दाम था 55 रुपीस 49 पैसा। When the international crude oil price was 107 dollar per barrel, और बहुत ज्यादा भी हुआ था। मैं सिर्फ 14 की बात कर रहा हूं जब हमने सरकार छोड़ा था, बीच में तो कई ऊपर तक गया था, कई ज्यादा गया,
2008, 2008 से 9 के बीच में 140 डॉलर प्रति बैरल भी था।
ये 140 तक गया था, 140 तक। अब जो है क्रूड, क्रूड ऑयल का पर बैरल आके 73 रुपी, 73 डॉलर्स पर बैरल है, 73। अगर आप 52 मंथ्स कहेंगे, 52 महीनों का जो इस सरकार का रूल रहा है उसका एवरेज आप निकालेंगे तो 50, 50 डॉलर पर बैरल पे जो है हम तेल, क्रूड ऑयल हम लोग को मिला है। उसके बावजूद, उसके बावजूद आप पेट्रोल और डीजल का दाम कम नहीं किया, लगातार बढ़ाते गए,
देखिए, जब उस समय भी कच्चे तेल की कीमत बढ़ी थी तो इन्हो, इन्होंने कैसे उसको कंट्रोल किया मैं आपको बताता हूं।
बहुत ज्यादा बढ़ी थी।
2009 में छियालीस हजार इक्यावन करोड़ रुपए की सब्सिडी दे दी इन्होंने। इसके बाद 2010 में 78 करोड़ 180 करोड़ की सब्सिडी दी। 2011 में 101 करोड़ 38 लाख 541 करोड़ की सब्सिडी दी। इसके बाद 2012 में 1 करोड़ 61 लाख 29 करोड़ की सब्सिडी दी और 2013 में एक करोड़, एक मिनट, ये सब्सिडी किसकी जेब से जाता है?
अरे तो देना ही है जो आम जनता के लिए, आ, नहीं आम जनता, आम जनता को ठगने का काम करके आप उद्योगपति मित्रों को मदद कर रहे हैं।
ये आपके जेब का पैसा, आपके जेब के पैसे को आपको अंधेरे में रखकर आपको
हम लोग सरकार के पैसे आम पे, हाँ हो देखिए।
बीजेपी पहले तो हमको ये बता दे और थोड़ी देर के बाद, अभी नहीं, अभी तो ये दोनों बोलेंगे, क्या आपकी सरकार हर किस्म की सब्सिडी के खिलाफ है?
नो,
आप नहीं चाहते कि कोई भी रियायत सर, सरकार अपने खजाने से लोगों को महंगाई से बचाने के लिए दे? इसका जवाब एक मिनट के बाद, पहले अभी नहीं, अशोक वानखेड़े।
नहीं सर, दे दूं?
मैं नरेंद्र मोदी के उस वक्तव्य को याद करता हूं जब वो मुख्यमंत्री थे, तब वो कह रहे थे कि दिल्ली की सत्ता सत्ता बचाने में लगी हुई है, तेल की कीमतें कहां जा रही है यह कंट्रोल नहीं कर सकते। जबकि उस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे तेल की कीमतें 140 डॉलर पर बैरल छू चुकी थी। सरकार का काम है, जहां महंगाई आती है सरकार इंटरवेन करता है। सरकार ने इंटरवेन किया, सब्सिडी दी, पेट्रोलियम को पैसा कमाने का ज़रिया नहीं माना। ये नेसेसिटी है देश की, पूरा देश चलता है, मोबिलिटी है पेट्रोल, इसीलिए पेट्रोल से कमाने के बजाय पेट्रोल पे खर्चा करके आम आदमी को रिलीफ देने का प्रयास किया। उसके बाद प्रधानमंत्री बनते हैं मोदी जी, तेल की कीमतें एकदम घर नीचे आ जाती है। तब वो बोलते हैं कि ये मेरे प्रधानमंत्री बनने से ये हुआ है, ये मेरी किस्मत है। आज वो नसीब कहाँ गया मैं पूछ रहा हूं, सिंपल सा सवाल है। दूसरी बात, दूसरी अहम बात, आदमी को बाकी डेवलपमेंट तब दे जब वो जिंदा रहे। अरे जो रोड पे चलने के लिए आदमी जिंदा ही नहीं रहे तो वो रोड क्या करना। यदि किसानों किसान
देखिए, असल में सौरभ क्या है कि हमारे राजनीतिज्ञों की एक मुसीबत है कि जो जैसे होता ना, विद्यार्थी होता है, एमए में जाने के बाद बीए का पाठ्यक्रम भूल जाता है कि बीए में क्या क्या उसने पढ़ा था। अब के के शर्मा को याद नहीं है कि 2014 में इन्होंने क्या क्या बोला था। अगर वही बातें जो आप रोड बना रहे हैं, सड़क बना रहे हैं, सीमा पे ले जा रहे हैं, सारे खर्च कर रहे हैं, तो ये 2014 में क्या अल्लाह मियाँ भेजते थे क्या ऊपर से? उस समय भी सारे काम हो रहे थे, सड़क भी बन रही थी, सब्सिडी भी चल रही थी और सारे काम हो रहे थे।
मैं ज्यादा काम हो रहा था।
मुश्किल क्या है, मुश्किल क्या है कि आज हमारी इकोनॉमी इतनी बैड कंडीशन में आ गई है, पैसा नहीं है इनके पास, करेंगे क्या, सब्सिडी कहाँ से देंगे, दाम कहाँ से कम करेंगे?
जी।
इनके पास शराब और पेट्रोलियम पदार्थ जिस पर टैक्स पर टैक्स लगाते जाएंगे, कोई बचत नहीं है। रियल एस्टेट ठप पड़ा है, बैंकों के पास पैसा जमा पड़ा हुआ है, निन्यानवे परसेंट पैसा वापस आ गया नोटबंदी का, कोई रोज रोजी रोजगार का इंतजाम नहीं हो रहा, नौजवान बेरोजगार घूम रहा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, जवाब जवाब देंगे शर्मा जी, एक मिनट। यस,
कि आज जो 2013-14 में जो जनता का पैसा था, जो रेवेन्यू था, उसको इस इन्होंने जिस तरह भ्रष्टाचार में डुबाया, आज कोई चार साल के बाद एक व्यक्ति बता सकता है एक भ्रष्टाचार का आरोप इस
चलिए जवाब लेंगे अब,
ना
सरकार पर है?
एक मिनट। हाँ
नहीं, नहीं, देखिए, इनको चैलेंज करता हूं। I am challenging, I am charging and challenging. अगर एक भी एफआईआर इन्होंने, जितने घोटाले इन्होंने 2014 के टाइम पे गिनाए थे, एक भी घोटाले में एक भी एफआईआर अब तक किया है तो मैं इनको चैलेंज करता हूं कि बता दें। एक दूसरा टू जी स्कैम, कोर्ट ने क्या कहा?
क्या है भाई,
कोई स्कैम ही नहीं था, एक बबोला बनाया गया, कोर्ट ने कहा, सीबीआई कोर्ट,
किसने कहा है साहब? नहीं, किसने क्या, अभी हाई कोर्ट में
भाई पेट्रोल का दाम जब दो रुपए कम हो जाता है तो आप नसीब वाले हो जाते हैं, तब तो आपको दिक्कत नहीं होती, बड़े हमारे नसीब से हुआ है।
प्लीज।
और कौन यहाँ बदनसीब वाले को वोट देंगे? आप दिल्ली में आपने कहा था, दिल्ली के लोगों ने चुन लिया, बदनसीब वाले को आपको हटा दिया, समझ गए आप?
अगली बार नसीब चेक नसीब चेक करवा लीजिए, वोट डालने के पहले नसीब चेक करवा लीजिए आप।
दूसरा यह है कि ये लोग जो खरीदते हैं, ये लोग जो खरीदते हैं दाल, ये लोग जो खरीदते हैं चीनी, ये लोग खरीदते हैं चावल, ये लोग खरीदते हैं नमक, उसका दाम देखते हैं, आपका आंकड़ा नहीं।
मोदी जी ने 2014 में कहा था कि हमारी सरकार आएगी महंगाई नहीं बढ़ेगी। मैं आज ये पूछना चाहती हूँ, आज एक गृहिणी से पूछे, घर की जो घर चलाती महिला उनसे पूछिए, जो दाल चीनी सिलेंडर, सिलेंडर आठ सौ नौ सौ रुपये पहुंच गया है, जो आप कह रहे हैं सड़कें बनाइए, सड़कों से क्या करोगे जब चलने के लिए पेट्रोल ही इतना महंगा होगा? ये बताइए, मैं आपसे ये पूछना चाह रही हूँ।
अब ये देख लीजिए लोगों का गुस्सा ये है।
बहन जी आप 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 क्या चाहती हैं कि देश में सड़क न रहे? सड़क न रहे
भाई
जब पेट्रोल आपके
आपके घर में बिजली ना आए।
सड़क पहले भी थी यार, जवाब
देखिए मैं आपको मैं बताना चाहता हूँ केवल एक चीज़ नहीं देश की बुनियादी सुविधाओं में सड़क शिक्षा बिजली पानी ये सारी बुनियादी सुविधाएँ हैं। और सारी बुनियादी सुविधाओं को भी उपलब्ध कराना ये सरकार का दायित्व है हमारा दायित्व है।
देश ये नहीं चाहता कि पाँच साल में आप देश को राम राज्य बना दो। ये सब कॉन्टिनेंट है लेकिन बोलते समय भान रखिए। इस देश को यह मत बताइए कि हमने आपको दिया है। जब मिला नहीं तो विद्रोह होगा। यही नाराज़गी लोगों के बीच में है। आप बोलिए कि हमने सिर्फ़ ट्वेंटी परसेंट काम किया है। अस्सी परसेंट के लिए हमको समय चाहिए देख दी 2000 नहीं नहीं 2022 की बात किसी और के लिए करते हैं।
वो वो तो बात ही 2022 की करते हैं 19 की नहीं करते हैं।
नहीं,
पंद्रह सेकंड।
तेल के दाम सरकार कम कर सकती है। सरकार को सिर्फ ये चाहिए कि 2014 में जो धरना प्रदर्शन करती थी भारतीय जनता पार्टी और जो नारे उछालती थी कि भाई कम करो, कम करो, दाम कम करो, तो वो कैसे कम करने का सपना था, उस सपने को आज पूरा कर दिया।
The live TV, सच सबसे आगे।